नमस्कार, मैं suspended राजसभा सांसद राघव चड़ा, मुझे क्यों निलंबत किया, मुझे क्यों suspend किया गया, मेरा क्या अपराद है, क्या मेरा ये अपराद है, कि मैंने पारलमंट में खड़े होकर, दुनिया की सबसे बड़ी पार्टी बीजेपी के सबसे बड़े नेताओं से सवाल पूछे, क्या मेरा ये अपराद है, कि मैंने दिल्ली सेवा बिल पर अपनी बात रखते हुए, बीजेपी के सबसे बड़े नेताओं से, नियाई की मांग करी, उन्हें उन्ही का पुराना मैनिफेस्टो दिखाकर, वादे पूरे करने को कहा, बीजेपी को आईना दि है, हमसे सवाल पूछता है, हम पर सवाल दागता है, ये लोग बहुत शर्तिशाली लोग, ये लोग किसी भी हद तक जा सकते हैं, इसी हफते मुझे कमिटी और प्रिवलिजिस के दो नूटिसे जा चुके हैं, शायद ये भी एक अपने आप में रिकॉर्ड होगा, सदन के अंदर विपक्ष को बोलने नहीं दिया जाता है, लीडर ऑफ ऑपेजिशन का माइक बंद कर दिया जाता है, इसी मौनसून सत्र में, तीन आम आदमी पार्टी के MPs को सस्पेंट किया गया है, संजे सिंग, सुशील कुमार रिंकू और मुझे, पहली बार शायद भारत के त सवाल ना पूछे, हर शक्स को सस्पेंट कर दो, मैं शहीदे आजम भगत सिंग की धरती से आता हूँ, पूरी मजबूती से प्रिवलिज कमीटी के सामने अपना पक्ष रखूँगा, नियाई की मांग करूँगा, इस देश के कई बड़े नेताओं के खिलाफ प्रिवलिज गांदी जी के खिलाफ करी, अटल भिहरी वाजपाई साब के खिलाफ करी, डॉक्टर मनमोन सिंग के खिलाफ करी, मैं आपको बताना चाहता हूँ कि बीजेपी के लोग जिस प्रकार से राहुल गांदी जी की सदस्ता ले सकते हैं, कल कोई आम आदमी पार्टी की किसी भी सा गांदी के दोशी कह रही है, वो तो अपराद कही रूल बुक में लिखा ही नहीं हुआ, मैं आपको साफ करना चाहूँगा, कि बीजेपी के लोग ये कहा रहे हैं, कि मैंने कोई दस्तकत करकर किसी सानसत के सदन में जमा करा दिये, मैं आपको सथ्य बताना चाहूँगा, उजहा सकता हूँ, प्रस्तावित कर सकता हूँ, प्रपोस कर सकता हूँ, इसमें किसी सांसत की लिखिट सहमति यानि की रिटरन कंसेंट या सिगनेचर हस्ताक्षर की दस्तकत की जरूरत नहीं पड़ती है। आपको बस प्रस्तावित नाम देने होते हैं और अगर किसी सांसत को अपत्ती है तो अपना नाम विड्रॉ कर सकता है कहीं पर भी ना सिगनेचर लिये जाते हैं ना सिगनेचर जमा किये जाते हैं ना हमने सिगनेचर जमा कराए लेकिन फिर भी एक मौका इन लोगों को मिल गय करने का और मेरी रेपिटेशन को तार-तार करने का as a parliamentarian मुझ पर कीचर उचाल कर मेरी रेपिटेशन को हाम पहुंचाने का मैंने कहना चाहता हूं कि मैं आपकी इन चुनौतियों से डरता नहीं हूं अन तक आप से लड़ाई लड़ूंगा सरफरोशी की तमन्ना अब हमारे द देखना है जोर कितना बाज हुए कातिल में जैंद